तो यहां पर एज लिखेंगे, ठीक है। एज के लिए भी हम ड्रॉप डाउन बना सकते हैं। ड्रॉप डाउन समझ में आती है? जैसे वहां पर क्लिक करेंगे तो अलग अलग एज आपको दिखाई देंगे, इसे कहते हैं ड्रॉप डाउन। कैसे बनेगा ड्रॉप डाउन? यहां पर इस पूरे डेटा को सेलेक्ट कर लीजिए, इतना हिस्सा सेलेक्ट कर लिया हमने, ठीक है। इसी में हमको बनाना है, एज लिखना है। तो यहां पर जाकर के फिर कहां जाना है, डाटा टैब पे जाना है। और डाटा टैब पे जाने के बाद यहां पर मिलता है वैलिडिटी ऑप्शन, तो इसी पर क्लिक कर देना। यहां पे हम दे देंगे नंबर, क्या देंगे, या फिर यहां पे दे देते हैं हम क्या, लिस्ट, क्या देंगे, लिस्ट देंगे। तो ये लिस्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। लिस्ट को सेलेक्ट करने के बाद यहां पर लिखते जाइए 55, ठीक है, फिर यहाँ पे 77, जो भी एज देना है वो एज देते चले जाइए, ठीक है। 12 साल, 1 साल, 2 साल, 4 साल, एंटर करते जाइए। ऐसे करके हम दे देंगे, ओके कर देंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पर नजर आएगा आपको एक ड्रॉप डाउन, दिख रहा है ये एरो, इस पर क्लिक करिएगा तो बहुत सारा ड्रॉप डाउन दिखाई देगा। तो यहीं से आप चूज करते जाइए, आपका काम आसान हो जाएगा। यहाँ से खाली आपको चूज करना है, जो भी नंबर चूज करना है यहाँ से चूज करिए और वही एज यहाँ पर आती चली जाएगी। अब एक चीज ध्यान दीजिएगा, ये जब नंबर मैं चूज कर रहा हूं तो ये किधर के साइड लिख रहा है, लेफ्ट लिख रहा है कि राइट लिख रहा है? राइट में। तो ये बात हमेशा याद रखिएगा कि लिब्रा ऑफिस में नंबर हमेशा राइट अलाइन होता है। किधर की तरफ अलाइन होता है? Right side, right side align होता है, ठीक है। नंबर किधर की तरफ अलाइन होगा? जब भी अलाइन होगा तो राइट साइड अलाइन होगा, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा कि नंबर हमेशा किधर, राइट की तरफ अलाइन होता है। अब यहां पर कैटेगरी पता करनी है। कैटेगरी, जैसे हमने ये बताया था कि जिनकी एज 5 साल से कम है वो तो उनका तो टिकट लगेगा नहीं, तो वो छोटे बच्चे में आ जाएंगे, चाइल्ड में आ जाएंगे, ठीक है। जिनकी एज 5 साल से ऊपर लेकिन 18 साल से कम है, ठीक है, वो किस कैटेगरी में आएंगे? जैसे मान लीजिए 5 साल से कम वाले बेबी के कैटेगरी में आ जाएंगे, बेबी यानी बच्चा, छोटा बच्चा, ठीक है। और 5 साल से लेकर और 18 साल से कम तक किसमें आएंगे? वो आ जाएंगे चाइल्ड की कैटेगरी में। और 18 साल से जैसे ही ऊपर होंगे तो अडल्ट के कैटेगरी में आ जाएंगे। और 60 साल से कम वाले बच्चे अडल्ट के कैटेगरी में आएंगे, 60 साल से कम वाले लोग अडल्ट की कैटेगरी में आएंगे। और जैसे ही 60 साल होगा तो वो सीनियर सिटीजन हो जाएंगे। तो यही क्राइटेरिया अपने आप आनी चाहिए। जैसे मैं एज टाइप करूं तो अपने आप ही आता चला जाए। अभी नहीं आ रहा है, अब आएगा। देखिए इफ का Formula लगाइए, IF। इसी को आप database में लगाएंगे तो IIF करना पड़ेगा आपको, यानी दो बार आई देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कैटेगरी, अब कैटेगरी हमारी क्या है? कैटेगरी अगर this age is greater than, greater age, ठीक है, is greater than और इक्वल टू 60, 60 के बराबर हो या 60 से बड़ा हो तो क्या कहेंगे? Senior citizen. तो पहले ही हम senior citizen, SER citizen, SITIZEN, senior citizen बोल दिया मैंने, ठीक है। कॉमा देंगे, फिर इफ लगाएंगे, IF if लगा दिया, फिर इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर is greater than और इक्वल टू करेंगे, is greater than और इक्वल टू किसके?
अब देखिए सीनियर सिटीजन के लिए तो क्राइटेरिया निर्धारित हो गई। अब हम कहेंगे कि 18 के बराबर हो या 18 से ज्यादा हो तो ऐसे में क्या आ जाए, अडल्ट हो जाए, ADULT adult कर दिया, ठीक है। अब देखिए फिर इफ लगाते हैं। अब इस इफ में दो कंडीशन होंगे क्योंकि इसके बाद कोई कंडीशन हमें देनी नहीं है। फिर इसको सेलेक्ट कीजिए वापस से और कहिए is greater than और इक्वल टू, ठीक है, is greater than और इक्वल टू किसके, 18 के, किसके, 18 के। तो ऐसे कंडीशन में क्या हो जाए, अच्छा अडल्ट का हम लोग दे चुके हैं, अडल्ट का नहीं देना है, सीनियर सिटीजन हो गया, अडल्ट हो गया। यहां पे कहना होगा is greater than और इक्वल टू 5, 5 कहेंगे, 5, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में चाइल्ड हो जाए CHILD, और इन सब में से कोई भी कंडीशन मैच ना करे तो वो हो जाए बेबी BABY, baby यानी बच्चा, छोटा बच्चा। तो ये हो गया। अब तीन ब्रैकेट्स क्लोज कर दीजिए, एंटर करिए। तो यहाँ पे अडल्ट अपने आप आ गया। अब ये कंडीशन सब सही सही लग गया, अडल्ट आ गया। अब देखिए इसको जब मैं नीचे ड्रैग करूंगा तो ये 77 साल के हैं तो सीनियर सिटीजन। अगर मान लीजिए यहाँ पर एज मैं चेंज कर देता हूँ, जैसे ये 2 साल है ना, अगर इस एज को मैं 60 साल बना देता हूँ, यहाँ पर इसको डिलीट करेंगे, पहले ये डिलीट कर दिया, यहाँ पे 60 साल कर दिया हमने, तो 60 साल किया तो ये देखिए ये इनवैलिड वैल्यू यहाँ पे आ रहा है। एक मिनट, यहाँ से चूज करेंगे, ड्रॉप डाउन बना रखा है ऑलरेडी, तो यहाँ पे देखिए ड्रॉप डाउन में जो होगा वही लेंगे हम। जैसे मान लीजिए हम 77 साल कर देते हैं तो ये अपने आप सीनियर सिटीजन हो जाता है, हो जा रहा है ना। तो ये इफ का Formula आप ऐसे ही यूज करना है। अगर इफ के अंदर इफ यानी फॉर्मूले के अंदर Formula लगता है तो इसे कहते हैं नेस्टेड Formula, ठीक है। समझ में आ गई बात, इसको लगा लीजिएगा।